और राश्टिय पर्दिश से संबंधित पहला सवाल है कि 4 जूम 2020 को केंद्र सरकार ने देश भार के किन छेत्रों में अपनी तरह का पहला अर्बन लर्निंग इंटरनसीब प्रोग्राम जिसका नाप ट्यूलिप है लांच किया तो यहाँ पर विकल्प दे रखा है ग्रामीड छेत्रों में अस्थानिय सहरी निकायों में विश्विद्यालों में या आईटियाई कालेजों में तो इसका सही उत्तर होगा अस्थानिय सहरी निकायों में और प्रोग्राम का नाम है अर्बन लर्निंग इंटरनसीब प्रोग मंत्री परकाश यावडिकर को सौपी इस समिती के अध्यक्ष कौन थे तो अध्यक्ष थे बिमल जुलका और बिमल जुलका वर्तमान में मुक्ष शूचना आयुक्त के पत पर आसीन है तीन जून दो हजार बीस को केंद्रिय मंत्री मंदल ने किरसी उपज व्यापार और समिती है उससे बाहर बेच सके इसके लेक माहो लेक जो है इन्वार्मेंट तयार करना इसका उद्यस है तीन जून दो हजार बीस को किसे ने विजली में अखिल भारती रियल टाइम मार्केट लांच किया तो इसका उतर होगा आर्के सिंग जो कि केंद्रिय विद्युत नव कि पुनरस्थापना को मंजूरी प्रदान की है यहां पर किस कोस का नाम होगा आउसद कोस आयोग तो यह आईश मंतराले के तहत होगा तीन जून दो हजार बीस को केंद्रिय मंद्री मंदल ने कोलकाता बंदरगा ट्रस्ट के नाम से किस नए नाम को मंजूरी प्रदान की ह है श्यामा प्रसाद मुखर जी बंदरगा ट्रस्ट इसका नाम कर गिया गया है और नेक्स्ट है कि फरवरी 2020 में समुदाय आधारित पोष्ण परबंधन लागू करने वाला आदेश का पहला राज्य कौन बना है तो इसका उत्तर हो जाएगा मध्य परदेश 16 परवरी 2020 को आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरी वाल ने दिल्ली के मुख्रमंतरी पत्की सबत ली इससे संबंधित निम्न कत्वनों पर विचार कीजे यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दे रखा है और तीनों स्टेटमेंट का फूट दिया गया है तो यहाँ पर चुननन सब्सक्राइब दूसरा है चुनाओ परिणाम में भारती जन्ता पार्टी को आठ सीटे पर आप्थ हुए थी तो यह भी स्टेटमेंट सही है अर्विंद केजरी वाल लगातार दिल्ली के तीसरी बार मुख्यमंतरी के रूप में सपत लिया है तो तीसरा स्टेटमेंट भी सही है यानि कि इसके तीनों स्टेटमेंट सही है और अगला सवाल भी कूट वाले ट्रेंड से ही संबंधित है जिसमें दिया गया है कि उन्नीज फरोरी दौजार बीस को भारत सरकार द्वारा बाईश में विधी आयोग के गठन को मंजूरी परदान की गई इस आयोग के सं अनुसंदान उपलबध करने के अनुरोध पर बिचार करना तो यनि कि किसी भी बाईरी देश को कानुन सम्मन्दी जो भी अनुसंदान होता है उस पर भी विधी आयोग विचार भी मर्स करता है तो दूसरा सथे मिना सही है और तृसरा है कि गरीब लोगों की सेवा में का बाईशमा विधियायोग था और निम्लिखित कथनों पर विचार कीजिए पहला दिया गया है कि उन्नीस जनौरी 2020 को मंजूरी पराप्त बाईशमा विधियायोग सरकारी राजपत्र में गठन के आदेश के परकासन की तिति से तीन वर्स किया उदी के लिए गठित किया तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है तीसरा है इस आयोग का गठन पर टेक तीन वर्स में किया जाता है तो देखे राजपत्र में जो भी डेट होती है वहां से तीन वर्स के लिए गठित किया जाता है तो पर टेक तीन वर्स में होता है तीसरा स्टेटमेंट भी सही है और उता है कि 21 में विधियायो का कारिकाल 31 अगस्त 2018 तक था तो चारो स्टेटमेंट इसके सही हैं और अगला है कि 18 फरोरी 2020 को उत्तर परदे सरकार द्वारा पेस बजट अनुवान 2021 के संदर्व मेंने मिलिखित कथनों पर विचार करना है तो यहां पर भी स्टेटमेंट दिया ग अब तक पेस के गए बजट अनुवानों में से सबसे बड़ा बजट अनुवान है दूसरा है कि विगत बजट अनुवान की तुलना में यहां तीस हजार एक सो उनसट करोन रुपए अधिक है तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है तीसरा है परस्तूत बजट में सिच्छि मा कि धनराशी परसी छणा भते के रुप में परदान की जैगी तो चारो इस्टेटमेंट सही है जो कि यूपी बजट से सम्मदित सवाल था तो पूँचा जाना सवाल त allowing सवाल भी उत्तर परदेश के बजट से ही समद्धित है उत्तरपरदे सरकार द्वारा पीश बजट अड़मान दो हजार बीस इक्रीज के संदर में जमलिखित कस्नों पर विचार करें पहला है कि बजट में साथ विश्विस्ट द्यालें की अस्थापना का प्रस्ताव है पहला स्टेटमेंट सही है बजट स्टेट जीडीपी का 2.97 परस्ताथ है तो तीसरा स्टेटमेंट भी सही है चुछा स्टेटमेंट है और स्टेटमेंट स्टेटमेंट से बने हुए सवाल है जैसे एक पुढ़ा जा सकता है कि राज को उसे घाटा कितना अनुमानित है तो यह हो जाएगा तीरपन अजार इक सो पंचानेवे दसमलो चार चे करोल पे जो की स्टेट जी डीपी का के इंदर सरकार ने देश की दस और अति महत्पूर जीलो बेट लेंड्स को रामसर साइट गोसित किया है तो पहला स्टेटमेंट सही है दूसरा है कि इसमें उत्तर परदेश की छे पंचाब की तीन तथा महाराष्ट की एक जील सामिल है तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है तीसरा इसके साथ ही वरतमान रामसर स्रेणी में कुल 37 जीले हो गई है जो की वेट लेंड्स हैं आदर भूमी है तो तीसरा स्टेटमेंट भी इसका सही होगा संबंदियों के साथ योन संपर्क पीडित और अन्य आशुरस्चित महिलाएं जिसमें दिव्यांग और नावालिक भी सामिल होगी इसके दोनों स्टेटमेंट इसके सही हो जाएंगे 27 जनौरी 2020 को केंद सरकार ने असम के उगरवादी समोहों में एक नेशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट आप बोडो लेंड और दो अन्य संगठनों के साथ सांती समझोते पर हस्ताक्षर किये इस संबंध में दिये गए कथनों पर विचार करें यानि कि यहाँ पर भी दिये गए कथनों में सही कथन कौन से उस सारी कथनों का चेन करना है चूंकि नीजे कूट के माध्यम से उनका उत्तर दिया गया है पहला है इस समझवते का उद्देश बोडो की सामाजिक सांस्क्रितिक भासाई और जातिय पहचान को संबच्छित करना है तो पहला स्टेट्मेंट सही है बोडो चेतर के विकासे तो फंद्रा सो करोन रुपए की विशिष्ट परियोजिनाय सुलूप की जाएगी दूसरा स्टेट्मेंट भी सही है तीसरा भी सही है जिसमें कहा गया है कि बोडो आंदोलन में मारे गए इसे संबन देतर निमलिकित कत्वनों पर विशार करना है यानि कि सही कत्वनों का चयन यहां पर करना है पहला है कि इसका सुभारम यानि कि मिशन पूर्वोदय का सुभारम कोलकाता पशिमंगाल से किया गया है तो पहला स्टेट्मेंट सही है दूसरा है पूरवोत्र राज्यों की विकास के संदर्व में इस पात मंतराले द्वारा मिशन पूर्वोतर की सुरुवार देख से पारित हुआ इसमें निम्लिखित कत्मों पर विचार करना है कि सही क Gray करना है तो यहां पर दिखे सारी कत्म जो इसके इस्टेटमेंट सही है लेकिन इस्टेटमेंट को हम देख लेते हैं लिखा गया है बिले के पश्चात इस नए केंदर सासित परदेश का नाम दादरायोम नगर हवेलिय और दमनवद्धी होगा या बांबे उचन्याले के छेतरा दिकार में सासित होगा या केंदर सरकार द्वारा अधिसूचित दिन से लागू होगा और इस विदहक से परशासनियों सिवा सर्थों और आरक्षन में कोई बदलाओ नहीं होगा तो चारों स्टेटमेंट यहाँ पर इसके जो है वो सही है और नेक्स्ट है कि दिसंबर 2019 में नीती आयोग ने सतत विकास लक्ष भारा सूच कांक 2019 का दूसरा संसकरन जारी किया इससे संबंदेत कत्वनों पर विचार करना है यानि कि यहाँ पर भी सही कत्वन का चैन करना है पहला है तीन राजी उत्तर परदेश बिहार और असम जो 2018 में आकांची स्रेणी में थे सुधार करते हुए पर फार्मर की स्रेणी में आ गए तो पहला स्टेटमेंट सही है दूसरा है कि इस सूच कांक में 17 विकास लक्षो में से 16 SDG के संदर्भ में परतेक राजी और के नसासित परदेश के परदर्शन को 0-100 के पैमाने पर माना गया है तो परतेक राजी को 0-100 के पैमाने पर माना गया है इसके भी दोनों स्टेटमेंट सही हो जाएंगे अगला है कि दिसंबर 2019 में चीफ डिफेंस चीफ आफ डिफेंस स्टाप पद का सिरजन करने की मंजूरी दी गई इससे संबन इतने मिलिखे कत्नों पर विचार करना है वारच्छा मंतरी के लिए प्रधान सेन सलाकार की भूमका निभाएंगे यह स्टेटमेंट सही है दूसरा हो जाएगा कि दिसंबर के अंतर तक 2019 में जारी रिपोर्ट के अंसार भारत को वर से 2020 से 2025 तक पांच ट्रिलियन डालर की जीडीपी हांसिल करने है तो अव संदसना परियोजना पर कितने ट्रिलियन डालर खर्च करने होंगे यहाँ पर दिहान रखना है कि यहाँ पर स्पेशल पूठा जा रहा है कि इंफ्रास्ट्रेक्चर पर और संदसना पर योजना पर तो वहाँ पर एक दसमलोग चार ट्रिलियन डालर खर्च करने की आवसिकता है और अगला है वन इस्थिती रिपोर्ट को ले करके कि आई एस एफार आई एस एफार दोहजार नीज के संदर्व में जिसे इंडियन स्टेट आफ फारेस्ट रिपोर्ट बोलते हैं यानि कि भारतिये वन इस्थिती रिपोर्ट पर तेक दो वर्स में जारी की जाती है तो यहाँ पर आई एस एफार दोहजार नीज के संदर्व का 0.15 परस्त है तो पहला स्टेटमेंट सही है देखिए यहां पर कई सब सवाल बन सकते हैं यहां पर मतलब कुप सवाल बनते हैं जैसे अगर माली जी पूछा जा कि निम लिखित में से मैंगरो कबर जो की 4975 वर किलो मीटर है आई से फार 2019 के अनुसार तो वो जो है क्या कहते है कि टूटल लैंड इक्वेजिशन का एरिया का कितना है तो 0.15 परस्त उसका उत्तर हो जाएगा दूसरा है दूसरा स्टेटमेंट 20 का सही है देश के सरवादिक मैंगरो आच्छादित चार राजित्वा संग राजित छेतरों में हैं जिसमें से पहला है पश्चिम मंगाल में जहां पर मैंगरो का कवरेज है 42.45 परस्त दूसरा गुजरात में है जो की 23.6 परस्त है तीसरा यूटीज जो है अंडमान निकोबार दूप समूव में है 12.39 परस्त और चुथा है आंधर परदेश में 8.12 अब देखे इस सवाल को अगर अलग से सवाल बना जाए तो व तीसरा अंडमान निकोबार है और चौथा जो है वो आंधर परदेश है तो पी जी अगर आप ट्रिक से याद करना चाहें तो पी जी एटू आप याद कर सकते हैं पी जी एटू और तीसरा इस्टेटमेंट देखते हैं जो कि उत्तर पूर्वी छेतर में कुल वनावरण कि प्रसतना है वो है एक लाग सत्तर हजार पांच सो एक तालीस वर्ग किलो मीटर जो की जो कि इसके कुल भावगोलिक शेतर फलका 65.05 प्रसत है तो दूसरा इस्टेटमेंट भी सही होगा चौथा है कि मैंगरो वनावरण में सरवाधिक बृद्धी दर्ज करने वाली तीन राजिक गुजरात महाराश्टर उडिशा है तो सरवाधिक बृद्धी यहां पर है तो तीसरा इस्टेटमेंट सही हो जाएगा और अगला है कि देश का कूल भांस धारित छेतर कितना है 16,37 किलो मीटर है तो इस परकार से ISFR से आप देखेंगे तो बहुत सारी सवाल बनते हैं आपे जिसमें से उत्तरपूरवी छेतर को लेकर के सवाल बन रहे है जहां पर वनावरण कितना है वो भी बन रहा है और मैंगरो अच्छादिच छेतर और प्रतिसत्ता के हिसाब से औ वहाँ पर कौन-कौन से ब्रतिवाले चेतर हो जाएंगे जिसमें गुजरात सामिल है महाराष्ट सामिल है और ओडिशा सामिल है तो ये तीन स्टेट सामिल है ब्रतिच के हिसाब से अगला कि सात्वी आर्थिक जनगर्ना के संदर्व में नेमलिखित कतनों पर विचार करना है यहाँ पर भी सही कतन का चैन करना है सभी स्टेटमेंट इसके सही है पहला है कि सात्वी आर्थिक जनगर्ना की सुरुआत 29 जुलाई 2019 को तीर्पूरा में हुई थी पहला स्टेटमेंट भी सही है दूसरा है की सांखिती और कारिकर्म का रेन्मेंट मंतरा लेने सात्वी आर्थिक जनगर्णा के लिए आम सिवा के इंदरों e-learning, e-governance सिवा के साथ समझोता किया है तो दूसरा statement भी सही है e-governance के सिवा के साथ समझोता हुआ है तीसरा है पहली बार समझोता जनगर्णा एक एप्लिकेशन के उप्यों के द्वारा डिजिटल प्रेट फान पर की जाएगी तीसरा statement भी सके सही है और अगला है कि हाल ही में चर्चा में रहे नागरिकता संसोधन अधिनियम 2019 से संबंधित निर्खित कत्रों पर विचार कीजिए पहला है दिसंबर 2019 में राष्टपती रामनात कोविन द्वारा इस अधिनियम को मंजूरी परदान की गई पहला statement सही है दूसरा है इस अधिनियम का उद्देश पाकिस्तान अफगानिस्तान यों बांगला देश की छे अलप संक्यत समुदायों को भार्टिय नागरिकता परदान करना है दूसरा statement भी सही है तीसरा है कि इस अधिनियम के प्रावधान समिदान की छठी अनसूची में सामिल असम में घालाय मिजोरम और तीदपूरा के आजिवासी छेतरों पर लागू नहीं होंगे तो तीसरा statement भी सही हो जाएगा और यहां पर ध्यान रखेगा कि छठी अनसूची में जो है ये चार स्टेट चार राजे सामिल है जिनके परसासन का जो है आजिवासी छेतरों की परसासन का यहां पर जिक्र है नॉमबर 2019 में उत्रा खंड में होने वाले खेल महाकुम की संदर में कौन सा कतन सही है इस खेल महाकुम मका सुभंकर कस्तूरी मिर्ग है पहला statement सही है दूसरा है इस खेल महाकुम में तैराकी, तीरंदाजी और तलवारबाजी को पहली बार सामिल किया गया है तो दूसरा statement भी सास सही है अगला है कि नॉम्बर 2019 में स्वीटीजर लेंड के परमुख विजनेस स्कूल आई-मडी द्वारा जारी विश्व परतिभा सूचकांग में भारत को कौन सा अस्थान पराप्त हुआ है तो भारत को 59 अस्थान पराप्त हुआ है, 69 अस्थान पराप्त हुआ है उडिशा के डाक्टर एपी जेवदुल कलाम दुविब जिसका पहले नाम हुईलर दुविब था इससे सफल रात त्रीकालीन पर इक्षण किया गया है तो इसका उत्तर हो जाएगा अगनी नॉमबर 2019 में भारत के पंजियक महा पंजियक का रिया द्वारा देश में मात्र मिर्तियोदर से सम्मंदित रिपोर्ट इस्पेशल बुलिटेन आन माटरनल मार्टिलिटी इन इंडिया 2015 से 2017 के अनुसार देश में मात्र मिर्तियोदर अनुमानित नॉम्बर 2019 में भारत के महा पंजियक कार्याले द्वारा देश में मात्र मिर्थी उदर से सम्मंदित रिपोर्ट इस फेशल बुलेटेन आन मैटरनल मार्टिलिटी इन इंडिया के अनुसार देश में मात्र मिर्थी उदर अनुपात परती एक लाख जीवित जन पर कितनी रहे गई है तो इसका उत्तर हो जाएगा एक सो बाई और गला है कि किश नॉम्बर 2019 को प्रास्पेर्टी एंड इंक्लूजन सिटी सील एंड अवार्ड सूचकांक 2019 में स्वीटिजर लैंड के जियूरिक को सीर्स अस्थान पर आप्ट हुआ है भारत को इसमें कौन सा जो है भारत के कितने सहरों को इसमें सामिल किया गया है यहाँ पर यहने पूचा जा रहा है भारत का स्थान कौन सा है तो भारत के इसमें तीन सहरों को सामिल किया गया है नॉम्बर 2019 में Institute for Economic and Peace द्वारा जारी वैस्विक आतंकवाद सूचकांग 2019 में आतंकवाद से परभावित देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान पर अप्त हुआ है तो यहाँ पर भारत को सातवा स्थान पर अप्त हुआ है और वहीं पर पहले स्थान के बात करें तो पहले स्थान पर अफगानिस्थान है अगला है कि 20-22 नॉम्बर 2019 के मद्दे भारत आसियान एनोटेक समिट कहां संपन हुआ तो भारत आसियान एनोटेक समेलन जो है ये फिलिफेंस के दिवाओ में संपन हुआ है देखे दिवाओ एक ऐसा स्थान है जिसको मिलान करने के लिए पेपर में आ सकता है अगला है किता सक्टूबर 2019 को किसने मा और नौजाद सिसु के जीवन की सुरक्षा के लिए गुलवत् परियावरन वन और जल्वाई परिवर्तन मंत्री मंत्राले ने इंडियन आयल कार्पोरेशन रिम्टर को कहां पर नए टूजी एथेनाल सेयंतर स्थापित करने के लिए परियावरनी सम्मंदी स्विकृति प्रदान की है तो ये पर हर्याडा के पानी पत में इसकी परियाद की होशना की चुनाव का परिणाम कब जारी की गए तो 13 दिसंबर 2019 को इसका परिणाम जारी हुआ है 23 अक्टूबर 2019 को जारी की गई मेलबर्न मर्सर गलोबर पंसन इंडेक 2019 में सीस अस्थान नीदरलेंड को पराप्त हुआ है 25 अक्टूबर 2019 को जारी वैस्विक स्वास्थ शुरक्षा सुचकाम 2019 में भारत पोर 57 अस्थान पराप्त हुआ है 31 अक्टूबर 2019 को जारी राष्टी अपराद रिकार्ड वेवरुप के आकड़े क्राइम इन इंडिया रिपोर्ट 2017 के अंजार महिलाओं के मिलूट सबसे ज़्यादा अपराद करने के मामले किस राज में दर्ज किये गए हैं इसका उत्तर हो जाएगा यूपी यहनिक उत्तर प्रदेश और 17 अक्टूबर 2019 को नीटिया योगद्वारा जारी भारत नवाचार सुचकांग 2019 में परमुख राजियों की स्रेडी में किस राज को सिस रस्थान परात हुआ है तो इसका उत्तर होगा करनाटक और अगला है कि 6 नौमबर 2019 को केंद्री मंदल ने रियल इस्ट सेक्टर को पनर जीविद करने है तू रुके होई आवासे परिजनाओं को वित्त पोस्न परदान करने है तू कितनी रासी के विशेश फंड की स्ताफना को मंजूरी परदान की है इसका उत्तर हो जाएगा 25,000 करोन रुपे और अंत में लास्ट है कि 5 नौमबर 2019 को केंद्र ग्रामेड विकास किर्सी और किशान करल्याने उंपंचाथी राजमंतरी नरेंद्र सिंग्टोमर ने बंजर भूमी एटलस 2019 का पाचवा संस्क्राव जारी किया इसके अनुसार की सर्राज में शर्वाधिक सकारात्मक बदलाव हो आया है तो इसका उत्तर हो जाएगा राज विक है और संस्क्राओ का रामे बात्तर हो आपके सकाराइब कर में आपके स